हिमाचल प्रदेश की छोटी काशी मंडी में 6 नवंबर के बाद मिनी कुम्भ का आयोजन होने जा रहा है जिसमें देश भर के संत और शंकराचारे महाभाग भी उपस्थिती दर्च करवाएंगे ये अवसर मंडी के लिए इतिहासिक बनने जा रहा है और इसका प्रभाव इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्च हो जाएगा पहली बार मंडी में श्री रामाचारे यग्य का योजन किया जा रहा है जिसमें श्री राम के नाम से जुड़े वैदिक विधियों का समर्पण किया जाएगा अखिल भारतिय दलित पिछडा एवं अल्प संख्यक वर्ग परिशद हिमाचल प्रुदेश के महा सचिव एवं राज्य प्रवक्ता चमन राही की तरफ से सभी प्रदेश वासियों को दीपावली विश्व कर्मा दिवस्व भाया दूज की हार्दिक शुपकामनाई श्री रामा चारे महा यग्य को संपन करने के लिए क्षेतर के देवी देवताओं को आमंत्रित करने की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है महंत राजेश्वरा नंद सरस्वती ने प्रथम निमंत्रन सिद गणपती को देकर यग्य के निर्विग्न रूप से संपन होने की प्रार्थना की इसके बाद मंडी रियासत की राजा श्री राज माधवराय और बाबा भूतनात को निमंतरन पत्र देकर यग्य की सफल संपन्नता के लिए आशिरवात मांगा गया इस महायग्य में शामिल होने के लिए 60 से अधिक देवी देवताओं के मंदिर में निमंतरन पहुँच गए हैं साथी महाशिवरात्री में भाग लेने वाले राज देवी देवताओं को भी निमंतरन जारी किया जा रहा है कुलू रियासत के राजा श्री रगुनाथ और श्री रिंगा रिशी को भी निमंतरन पत्र दिया जा रहा है इस अवसर पर विशिष्ट वेदल क्षणा देशी गाय की उपस्थिती रहेगी ऐस अरह क्यां पुटकीपनी अभार विश्ट वेदल के स्विष्ट श्री रहा है इसमें कथा के लिए कथा व्यास के रूप में जगदभू स्री राम नलाचार जी के मुखार्विंग से स्री राम पता एवं इसमें देश भर के सवी संब्रदायों के संतों का पदार्बन मुख रूप से आचार महामिलेस्वर निर्मार्ठव भारति लोगों के लिए यह भंदारे का आविजन भी किया जा रहा है सभी म्यात के कथा सरवन कर अपने जिवन पतार्थ करें वहग्मा स्री राम के optी महायिक का प्रशाद क्रों कर heck हिमाचुल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रही है EWN 24 News, Choice of हिमाचुल के साथ